ब्रहमा अस्पिर ने पहले दिन 75 करोण रुपीस कमा लिये दूसरे दिन की booking की भी मैं बात करूँ तो बहुत ही decent booking थी लेकिन तीसे दिन यानि की Sunday का क्या हाल है Sunday के लिए इस film की कितनी booking हुई है इस बात को लेकर जो खबर आ रही है मैं इना कुमावत आपको फिल्म इंडों पर बताऊंगी तो ये फिल्म लगभग साड़े आठ हजार स्क्रीन्स पर ना सर्व इंडिया में बलकी ओवरसीज डिलीज हुई है अब थर्ड डे के एडवांस बुकिंग की बात की जाए 2D में अगर डिवाइड करें तो 2D की 2.43, IMEX 3D की 1.24 टिकेट बिक चुकी है तो इस तरीके से जो टोटल आकडा है वो होता है 12.76 या अभी तक की जो आकड़ी सामने आई है तेल्गू में 84 लाक्स रुपीज की टिकेट बिक चुकी है जिसमें 3D के 54 लाक, 2D के 30 लाक तमिल की बात की जाए तो 19.50 जिसमें 3D के 18 लाक और 2D के 1.50 लाक 3D की Real Advanced Booking Gross 13.80 करोड है यानि की 43,371 टिकेट बुक होई है तो 13.80 करोड फिलहाल इंडिया से जो आकड़ा है वो सामने आ रहा है दूसरे दिन की भी बात की जाए तो जहां पहले दिन 17.71 करोड टिकेट बुकी थी वहीं दूसरे दिन 20.10 करोड यानि की जो दूसरा दिन था यानि की आज पहले दिन से भी जादा कमाई होगी तीसरे दिन 13.80 तो यह जो डाटा जो सामने आ रहा है उससे एक बात तो तेह है कि यह तीन दिन में फिल्म जो है वो अराम से 100 करोड रुप्या कमाने दिन झाल